नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 18 नवंबर का the Hindu newspaper और PIB that is press information bureau का इंपॉर्टेंट currentaffairs. तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे साइबेरियन रूबी थ्रोट चर्चा में है, ये क्या है? ये एक बर्ड की स्पीसीज है, नीलगिरी के वहाँ पे देखने को मिले हैं, ठीक है भैया, पता होना चाहिए। देखिए बहुत बार एग्जाम में ऐसे पूछे जाती है कि भाई रिसेंटली ये चीज़ चर्चा में थी, ये क्या है, बर्ड है, एनिमल है, फ्लावर की प्रजाति है, है क्या, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों को नहीं छोड़ना है। उसके बाद में बात करते हैं हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर जो हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं एक सेशन में, कॉप 27 का होता है, किस चीज़ के ऊपर, accelerating resilient infrastructure in small island developing states. और इसमें किस चीज़ की बात की जाती है, infrastructure for resilient island state. कहीं मिल जाए कि भाई ये चीज़ चर्चा में थी, ये किस से संबंधित है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी की जो ट्वेंटी सेवन्थ मीटिंग है उससे बिल्कुल ये संबंधित है, आपको पता होना चाहिए। दूसरा आपको सी डी आर आई के बारे में भी पता होना चाहिए, जो हमारा कॉलिशन है फॉर डिजास्टर रिसाइलेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, जिसे लॉन्च किया गया था, जो यूनाइटेड नेशन का क्लाइमेट समिट था न्यूयॉर्क में 2019 में, वहाँ पे इसको बिल्कुल लॉन्च किया गया था और पहले पूछा भी जा चुका है और पूछे जाने की संभावना भी रहती है अगर प्यारा भारत कोई ऐसा इनिशिएटिव लेके आता है। अब देखिए सी डी आर आई के बारे में बात करें ना, ये इंडिया का सेकंड मेजर इनिशिएटिव है आफ्टर इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बाद में। इसके, इससे संबंधित, सोलर से संबंधित कौन से क्या अवार्ड भारत में दिए जाते हैं, पहले के हमारे करंट अफेयर में हज़ार बार मैं डिस्कस भी कर चुका हूँ, मतलब खूब अंदर से है और इतना भी नहीं है कि भाई बिना काम की चीज़ है, काफ़ी चर्चा में रहती हैं ये चीज़ें, ठीक है। तो आपको इनके बारे में बेसिकली पता होना चाहिए। दूसरा देखिए जो ये कॉलिशन है डिजास्टर रिसाइलेंट इंफ्रास्ट्रक्चर का, इसका मेनली एम है प्रमोट करना resilience of new and existing infrastructure system to climate and disaster risk in support of sustainable development. सीधी सी बात है भाई, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर ही बात की जाती है। और ये जो है ना coalition for disaster resilient infrastructure, ये एक global partnership of national governments है, इसमें यूनाइटेड नेशन की एजेंसियां भी शामिल हैं। दूसरा मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स भी शामिल है और फाइनेंसिंग मैकेनिज्म भी, इनमें एडीबी भी है, वर्ल्ड बैंक भी है, ठीक है, यूएनडीपी भी, ये सब चीज़ें शामिल हैं इसमें। उसके बाद में गाइज हम बात करते हैं यहाँ पे सी वी आनंदा बोस को अपॉइंट किया गया है as a new governor of West Bengal. दूसरा देखिए गाइज राइनो जो है ट्रैफिक किए गए हैं, कोई रिपोर्ट आती है कि भाई इनका मतलब इलीगल ट्रैफिकिंग हो रही है, तो इसके बारे में इंडियन एक्सप्रेस में पहले आ गया था, हिंदू में आज आया है, तो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। एक से तीन नवंबर का हमारा करंट अफेयर देख लेना, राइनो के बारे में डिस्कस हो चुका है, वैसे भी बहुत बार डिस्कशन हो जाता है, ठीक है। दूसरा देखिए रिजर्वेशन के ऊपर एडिटोरियल है द हिंदू में, पढ़ना चाहें तो काफ़ी अच्छा है। उसके बाद में देखिए सुगम्य भारत अभियान के बारे में बात करें, सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट की बिल्कुल स्कीम है, कोई नई नहीं है, पुरानी स्कीम है, चर्चा में थी दो तीन दिन पहले भी, ठीक है। कॉलेजियम सिस्टम के बारे में बात करें ना, वो भी चर्चा में ऑलमोस्ट बना रहता है, ठीक है। कुछ हाई कोर्ट में, ठीक है, स्ट्राइक की हुई है वकीलों के द्वारा, तो इतना कुछ काम का नहीं है, स्ट्राइक करते रहेंगे, लेकिन आपको बेसिकली कॉलेजियम सिस्टम के बारे में जानना अच्छे से पता होना चाहिए। अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस प्ले लिस्ट में जाके वीडियो देख लेना, काफ़ी अच्छे से मैंने समझाया। फिर भी देखिए अगर आपका कोई सजेशन, कोई सुझाव रहता है related to our current affairs या जो भी आपका दुख दर्द है, बिल्कुल आप मुझसे शेयर कर सकते हैं। मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.